Good morning all of you. पिछले क्लास में हम लोगों ने पॉलिनोमियल्स के बारे में पढ़ा था, तो आई होप कि आप लोग के पॉलिनोमियल्स के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब, अब कोई ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो कि आपसे बनेगा नहीं, ठीक है। अगर फिर भी ऐसा कुछ होता है तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट, आज हम लोग आज coordinate geometry पे चलेंगे, ओके। तो coordinate geometry में जाने से पहले हम आपसे, आपको पहले बताएं कि नंबर सिस्टम क्या है, ठीक है। तो नंबर सिस्टम, नंबर लाइन, आप नंबर सिस्टम में आपने नंबर लाइन पढ़ा हुआ है। नंबर लाइन में आपने क्या पढ़ा हुआ है कि ये नंबर लाइन है, है ना। राइट साइड पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, लेफ्ट साइड नेगेटिव नंबर्स होते हैं, और ये ओ पॉइंट जो है ये जीरो है, है ना, इसको हम लोग ओरिजिन भी कहते हैं, ठीक है। अगर मैं नंबर लाइन को इस तरीके से कुछ खड़ा कर दूं, ये वर्टिकल कर दूं, तो क्या बन जाएगा, ये एक नंबर लाइन बन जाएगा, है ना। ये x x dash number line था और इसी को अगर मैं ऐसे खड़ा कर दूं, ठीक है, तो इसका नाम मैंने दे दिया वाई वाई डैश, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ऊपर साइड पॉजिटिव हो जाएगा और नीचे में क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक। अब ये नंबर लाइन अगर एक दूसरे को जब परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट करेंगे, क्या करेंगे, परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट करेंगे एक दूसरे को, तो जो भी फिगर बनेगा उसको हम लोग कहेंगे cartesian plane. क्या कहेंगे, परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट करेंगे कहां से, ओरिजिन से, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, cartesian plane, ठीक है। cartesian plane का यूज है, इस cartesian plane के बारे में सबसे पहले तो मैं बताऊं कि बताया किसने था। तो इसके बारे में बताया है एक मैथमेटिशियन है, थे सेवनटीन सेंचुरी में, उनका नाम था रेन डेस्कार्ट्स। रेन डेस्कार्ट्स ने बताया cartesian plane के बारे में। इसमें उन्होंने बताया कि अगर किसी पॉइंट का हमें लोकेशन बताना हो तो हम कैसे बताएंगे। जैसे आप लोग मैप्स जानते हैं, मैप्स में भी अगर कोई पॉइंट रहता है, कोई शहर रहता है, उसका हमें लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड से उसका लोकेशन पता करते हैं। तो सेम एग्जैक्टली ये cartesian plane में भी हमें पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट्स बताना होगा, है ना। तो कोऑर्डिनेट्स बताने के लिए हमें उसके कुछ चीज़ पता होगा तभी तो उसका हम एक्स एक्सिस में कितना उसका है पार्ट, वाई एक्सिस में कितना पार्ट है, ये अगर हमें पता होगा तभी हम उसके कोऑर्डिनेट्स बता सकते हैं। जैसे लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड पता होगा तभी किसी चीज़ का लोकेशन बता सकते हैं। तो सेम यहाँ पे हमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बारे में जानना होगा, ठीक है। तो देखिए ये है हमारा एक्स एक्सिस और ये है हमारा वाई एक्सिस। ये एक्स, एक्स डैश इसका नाम दिया मैंने, वाई और ये वाई डैश इसका नाम दिया, ओके। ये बात क्लियरली समझ में आ गई। नेक्स्ट, अब जरा देखिए कि आ, इस एक्स एक्सिस को हम लोग क्या कहते हैं, इस एक्स एक्सिस को हम लोग एब्सिसा भी कहते हैं, ठीक है, और वाई एक्सिस को हम लोग कहते हैं ऑर्डिनेट। एक्स एक्सिस को एब्सिसा, वाई एक्सिस को ऑर्डिनेट, और ये ओ जो है हमारा क्या है, ओरिजिन।
बात क्लियरली समझ में आया? ठीक है, ये cartesian plane जो है, ठीक है, ये हमें चार पार्ट्स में डिवाइडेड दिख रहा है, first part, second part, third part और ये फोर्थ पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट को हम लोग कहेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकंड पार्ट को कहेंगे सेकंड क्वाड्रेंट, ये हो गया थर्ड क्वाड्रेंट और ये क्या हो गया हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट। बात समझ में आया? फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट और ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, तो अब हमें जानना है कि अगर कोई भी पॉइंट हो तो हम उसका लोकेशन कैसे बताएंगे। सपोज कि अगर मेरे पास मैं ये कोई पॉइंट लेता हूं, इस पॉइंट का नाम मैं ए देता हूं, तो मैं इस पॉइंट का लोकेशन कैसे बताऊंगा? तो कोई भी पॉइंट का लोकेशन बताने के लिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि उस पॉइंट का एक्स एक्सिस में डिस्टेंस कितना है, मतलब कि वो पॉइंट एक्स एक्सिस से कितना दूर है। तो एक्स एक्सिस से ये पॉइंट कितना दूर है, ये हमारा देखिए जीरो है, जीरो से ही सारा चीज काउंट करते हैं, तो जीरो से ये पॉइंट कितना दूर है एक्स एक्सिस में, देखिए देखिए कितना है यहां से लेके यहां तक टू यूनिट, यानी कि हमारा ये पॉइंट एक्स एक्सिस में कितना दूर है, टू यूनिट। बात समझ में आया? दूसरा क्या देखेंगे कि अब वाई एक्सिस में वो पॉइंट कितना दूर है, यानी अब वाई एक्सिस का पॉइंट देखेंगे तो देखिए ये हमारा वाई एक्सिस है, तो वाई एक्सिस में ये पॉइंट कितना आ रहा है, कितना दूर है, ये देखिए यहां से लेके यहां तक है ना, कितना है, तीन यूनिट। यानी कि अगर किसी भी पॉइंट का हमें लोकेशन बताना हो तो याद रखिएगा सबसे पहले हम उसका एक्स कोऑर्डिनेट देखते हैं और उसके बाद वाई कोऑर्डिनेट देखते हैं, और ये पॉइंट को रिप्रेजेंट करने का तरीका हुआ, ये ब्रैकेट में एक्स और वाई कोऑर्डिनेट लिखने इस तरीके से लिखा जाता है, किसी भी पॉइंट को रिप्रेजेंट करने का यही तरीका है। बात क्लियरली समझ में आया आप लोग के? ठीक है, अगर मैं बोलूं कि ये पॉइंट कौन सा पॉइंट है, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट कौन सा पॉइंट है, तो आप देखेंगे सबसे पहले कौन सा एक्सिस देखेंगे, एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस में किस पॉइंट पे है, माइनस फाइव, और वाई एक्सिस में माइनस फोर, यानी इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो गया, minus five comma minus four. बात क्लियरली समझ में आया? अगर मैं बोलूं कि ये कौन सा पॉइंट है, तो ये बताइए कौन सा पॉइंट है, तो सबसे पहले क्या देखेंगे, एक्स एक्सिस। एक्स इसका कोऑर्डिनेट बताइए, एक्स एक्सिस में कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री, और वाई एक्सिस में क्या है, minus two, three comma minus two इसका कोऑर्डिनेट हो गया। बात समझ में आया? अगर मैं बोलूंगा कि इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट बताइए, ठीक, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स एक्सिस में कितना point, minus two, Y axis में कितना है, five, minus two comma five इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा। बात क्लियरली समझ में आया? तो किसी भी पॉइंट का अगर हमें कोऑर्डिनेट बताना है तो सबसे पहले हम उसका एक्स एक्सिस लिखेंगे और फिर उसके बाद वाई एक्सिस लिखेंगे। या इसका उल्टा, अगर किसी पॉइंट का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, जैसे अगर किसी पॉइंट का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है एट कॉमा नाइन, तो इसका मतलब क्या है, ये सबसे पहले एक्स एक्सिस को लिखा है और उसके बाद क्या लिखा है, वाई एक्सिस को ही लिखा है। बात समझ में आया? यानी कि कभी भी किसी भी पॉइंट का कोऑर्डिनेट बताना हो तो हम सबसे पहले एक्स एक्सिस लिखते हैं और उसके बाद वाई एक्सिस लिखते हैं। ये बात क्लियरली समझ में आया? ठीक, अब ये सभी पॉइंट्स को जरा देखिए। ये हमारा first quadrant, second quadrant, third quadrant और ये क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो जरा देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट कहां से कहां तक है, ये पूरा पार्ट हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये पूरा पार्ट हमारा सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट, है ना। ग्राफ पेपर कुछ ऐसा ही होता है, है ना। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों क्या होता है, पॉजिटिव होता है। यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो एक्स का कोऑर्डिनेट होगा वो भी पॉजिटिव होगा और वाई का कोऑर्डिनेट होगा वो भी पॉजिटिव होगा। यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमें क्या मिलेगा, जितने भी पॉइंट्स मिलेंगे, कोई भी पॉइंट जो कि अगर इस फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है उसके एक्स एक्सिस भी पॉजिटिव होगा और वाई एक्सिस भी पॉजिटिव होगा। यानी कि हमें दोनों क्या मिलेगा, प्लस प्लस का मिलेगा। बात समझ में आया? ठीक, सेकेंड क्वाड्रेंट में जो एक्स एक्सिस होगा, कोई भी पॉइंट अगर इस सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करता है तो उसका एक्स एक्सिस क्या होगा, नेगेटिव होगा और वाई एक्सिस क्या होगा, पॉजिटिव होगा। बात समझ में आया? उसके बाद थर्ड क्वाड्रेंट में जो भी पॉइंट लाई करेगा उसका एक्स एक्सिस भी नेगेटिव होगा और वाई एक्सिस भी नेगेटिव होगा। बात क्लियरली समझ में आया? उसके बाद फोर्थ क्वाड्रेंट में जो पॉइंट लाई करेगा, कोई भी पॉइंट लाई करता हो, कहीं भी लाई करता हो, उसका एक्स एक्सिस पॉजिटिव होगा और वाई एक्सिस क्या होगा, नेगेटिव होगा। देखिए एक्स पॉजिटिव है और वाई नेगेटिव है। बात क्लियरली समझ में आ गया आप लोगों को? ठीक, तो यही सारी चीजें थी जो कि आपका कॉन्सेप्ट बनाती हैं। अब अगर कोई भी पॉइंट दे देता है, जैसे कि अगर मान लीजिए कोई पॉइंट दे देता है एट कॉमा माइनस नाइन, ठीक है, और पूछेगा ये किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, तो देखिए तो x पॉजिटिव हो और y नेगेटिव हो, ऐसा कौन सा क्वाड्रेंट है? X पॉजिटिव हो और y नेगेटिव हो, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है। X पॉजिटिव है, y नेगेटिव है, यानी कहाँ लाई करेगा? ये फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करेगा कहीं भी। बात समझ में आया? ठीक है, इसी तरीके से क्वेश्चन पूछ देगा। अगर क्वेश्चन पूछ देगा कि माइनस सेवन माइनस सिक्स ये किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, minus six comma minus six, minus seven comma minus six, ये पॉइंट कहाँ लाई करेगा? तो देखिए दोनों नेगेटिव कहाँ मिलते हैं? हमेशा थर्ड क्वाड्रेंट में, तो ये थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। बात क्लियरली समझ में आया? तो यही है आज का आपका ये कॉन्सेप्ट। अब इसी पे सारे क्वेश्चंस पूछेंगे, ठीक। तो हम कोऑर्डिनेट, इस coordinate geometry का हम लोग यूज करते हैं किसी भी पॉइंट का लोकेशन निकालने के लिए। जैसे मैं यहाँ एक एग्जांपल देता हूं आप लोग को कि अगर हमें किसी भी, अब आपके क्लास का ही पोजीशन जैसे मैं ले लेता हूं, ठीक है, आप लोग सब लोग एक क्लास में बैठे हुए हैं, ठीक। तो सपोज यहाँ पे कोई बैठा है, ऐसे ले लेते हैं, ठीक है, एक पॉइंट ये है, ठीक है, यहाँ पे बैठा है हमारा कौन, आशुतोष, ये आशुतोष बैठा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे कहीं बैठा है, यहाँ नईम बैठा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे कौन बैठा है भाई, चलो यहाँ पे इस साइड में अब ले लेते हैं। यहाँ पे बैठा है कौन, आ, यहाँ बैठा है कौशल, ठीक है। देखो यहाँ पे मान लो कि कोई बैठा है, यहाँ पे मुदस्सिर बैठा है मान लो, यहाँ पे कौन बैठा है, मुदस्सिर बैठा हुआ है, ठीक। और एक और यहाँ पे भी ले लेते हैं, चारों चार जगह बैठे हुए हैं, कोई का नाम ले लो, जैसे यहाँ पे कौन बैठा है, चलो जावेद को ले लेते हैं, जावेद यहाँ बैठा हुआ है, ठीक है, जावेद कहीं यहाँ बैठा हुआ है, यहाँ बैठा दो, ठीक है, ये हो गया जावेद। तो अब अगर बोलेगा कि इनका कोऑर्डिनेट बताइए, ठीक है, तो आप लोग कैसे इनका कोऑर्डिनेट बताएंगे? तो सबसे पहले आशुतोष के ऊपर आते हैं। तो आशुतोष कहां बैठा है, एक्स एक्सिस से कितने दूरी पे, माइनस फाइव, और वाई, वाई से कहां पे बैठा है, दो पे। बात समझ में आया, माइनस फाइव कॉमा टू। नईम का कोऑर्डिनेट बताइए, तो नईम का एक्स एक्सिस में क्या कोऑर्डिनेट है, माइनस फोर, वाई एक्सिस में क्या है, सिक्स। कौशल का आइए, एक्स एक्सिस में क्या कोऑर्डिनेट है, तो देखिए कहीं ये बीच में आ रहा है यहाँ पे टू पॉइंट फाइव है ना, 2.5 और वाई एक्सिस में क्या है? 5। बात समझ में आया? ठीक, जावेद का कोऑर्डिनेट देखिए जरा, एक्स एक्सिस में क्या कोऑर्डिनेट है भाई इसका? 4, और वाई एक्सिस में क्या है? माइनस टू। बात समझ में आया? उसी तरीके से मुदस्सिर का देखिए, एक्स एक्सिस में क्या कोऑर्डिनेट है? माइनस फोर, और वाई एक्सिस में क्या कोऑर्डिनेट है? माइनस थ्री। बात समझ में आया? तो इसी तरीके से हम सबके कोऑर्डिनेट्स बता सकते हैं कि कौन कैसे कहां बैठा हुआ है, अगर हमें पता हो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस अगर हम वहां डिफाइन कर पाए तो। ठीक है, बात क्लियरली समझ में आया? नेक्स्ट अब कुछ क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं। जैसे कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछ देता है कि ट्रायंगल का या रेक्टेंगल का वर्टिसेस दिया हुआ है, तो तीन दे दिया रहेगा या कभी-कभी दे देगा चारों दे देगा, बोलेगा प्लॉट करिए, प्लॉट करके बताइए ये कौन सा फिगर बना। ठीक है, तो बताना होगा कि ट्रायंगल बना है, रेक्टेंगल बना, जो भी बना, ठीक, क्वाड्रिलेटरल, कोई भी क्वाड्रिलेटरल बना, कुछ भी बना। ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग आगे चलते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे दे देगा कि तीन वर्टिसेस दे देगा और एक वर्टिसेस पूछेगा कि चौथा वर्टिसेस बताइए, तो उस तरीके से हम लोग बता देंगे। फिर कह देगा कि तीन वर्टिसेस दिया हुआ है, चौथा बताइए और उसका एरिया बताइए, तो ये इस तरीके से कुछ क्वेश्चन दे देंगे। ठीक, तो अब हम लोग आते हैं उन तरीके उस क्वेश्चंस के ऊपर। ओके, देखिए ये एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक रेक्टेंगल है जिसका तीन वर्टेक्स दिया हुआ है। क्या दिया है? पहला जीरो जीरो, फिर टू जीरो, फिर जीरो थ्री। ठीक है, ये तीन वर्टेक्स दिया है। बोल रहा है कि फाइंड द फोर्थ वर्टेक्स, चौथा वर्टेक्स हमें फाइंड करना है और also find the area of the rectangle. तो रेक्टेंगल का हमें एरिया को फाइंड करना है। ओके, इतनी बात समझ में। तो देखिए हमें चार वर्टेक्स, तीन वर्टेक्स दिए हुए हैं। तो सबसे पहला क्या है? जीरो जीरो। जीरो जीरो क्या होता है? ओरिजिन। इस ओरिजिन पे जो पॉइंट लाई कर, ये पॉइंट जो होगा वो क्या होगा? जीरो जीरो होगा। ओरिजिन का कोऑर्डिनेट क्या होता है? जीरो जीरो, यानी एक्स में भी जीरो और वाई में भी जीरो। बात समझ में आया? ठीक है, तो ये ओ जो है, ये ओ पॉइंट जो है हमारा, ये जीरो जीरो हो गया। उसके बाद टू जीरो बोल रहा है। टू जीरो बोले तो एक्स में टू है और वाई में क्या है? जीरो है। तो वाई में जीरो कहीं ऊपर थोड़ी ना जाएगा, इसी एक्सिस पर लाई कर जाएगा, यानी कि ये पॉइंट हो जाएगा। बात समझ में आया? इस पॉइंट का नाम हम लोग मान लीजिए ए दे देते हैं। ठीक है, उसके बाद जीरो थ्री, जीरो थ्री कहां होगा? एक्स में जीरो और वाई में थ्री बोल रहा है, तो वाई में थ्री कहां पे आएगा? यहां पे आएगा। ये हो गया हमारा सी पॉइंट। अब बोल रहा है फोर्थ वर्टेक्स निकालिए, तो रेक्टेंगल है बोल ही रहा है, तो फोर्थ वर्टेक्स इधर थोड़ी ना होगा, हमेशा होगा तो फोर्थ वर्टेक्स इधर ही होगा। रेक्टेंगल बोल दिया तो रेक्टेंगल का प्रॉपर्टी क्या होता है कि अपोजिट साइड इक्वल होता है और पैरेलल होता है, यानी इक्वल होता है, यानी इसका मतलब ये साइड ये साइड के बराबर होगा और ये साइड इस साइड के बराबर होगा, है ना। तो देखिए जरा, ये साइड मतलब कि कितना यूनिट का है, यहां से लेकर यहां तक टू यूनिट है, तो यहां से लेकर के यहां तक भी कितना होगा, टू ही यूनिट होगा। यानी जो भी कोऑर्डिनेट होगा उसका जो एक्स एक्सिस का पॉइंट होगा वो क्या होगा, वो टू होगा। क्या होगा?
टू होगा। ये बात तो समझ में आ गया, क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस में टू है। इतनी बात समझ में आई। उसके बाद वाई एक्सिस का पॉइंट देख लीजिए कि ये साइड इस साइड के बराबर होगा, यानी इसका वाई एक्सिस इक्वल होगा एक दूसरे के। तो ये कितना यूनिट है? थ्री यूनिट है, यानी जो भी कोऑर्डिनेट आएगा उसका वाई एक्सिस का, उसका जो वाई एक्सिस का जो कोऑर्डिनेट होगा वो कितना यूनिट होगा? थ्री यूनिट होगा। यानी इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा? टू थ्री, यानी फोर्थ पॉइंट क्या है? टू थ्री। टू थ्री बोले तो टू यहां और थ्री यहां, ये हो गया टू थ्री। इस पॉइंट का नाम दे दीजिए डी। ठीक है, तो देखिए एक क्वाड्रिलेटरल बन गया, सॉरी एक रेक्टेंगल बन गया। ये रेक्टेंगल बना कि नहीं? ये रेक्टेंगल बन गया तो हमें इसका एरिया निकालना है। एरिया निकालने के लिए क्या करते हैं? लेंथ इंटू ब्रेथ, यही होता है एरिया। तो लेंथ क्या है यहाँ पे देखिए, टू, टू यूनिट, और ब्रेथ क्या है? थ्री यूनिट, यानी टू इंटू थ्री कितना आ गया? सिक्स स्क्वायर यूनिट आ गया। बात समझ में आया? इसी तरीके से हम लोग चीजों को निकाल देंगे। सिंपल कॉन्सेप्ट हमारा बस यही था कि ये लेंथ इस लेंथ के बराबर होता है, तो जो भी एक्स एक्सिस में पॉइंट आएगा वो इसी एक्सिस के बराबर आएगा। यानी इस एक्सिस में टू है तो ये भी एक्सिस कितना होगा? टू होगा। और ये एक्सिस जो भी होगा इस एक्सिस के बराबर, इसके बराबर होगा, ये लाइन जो होगा, तो इसका जो कोऑर्डिनेट होगा वही इसका कोऑर्डिनेट होगा। बात समझ में आया? इतनी बात समझ में आया? क्यों? क्योंकि रेक्टेंगल था। ठीक है, ये सारी चीजें समझ में आ गई आप लोग को। और उसका एरिया बोल दिया तो लेंथ इंटू ब्रेथ, तो लेंथ कितना है इतना, ब्रेथ कितना है इतना, निकाल देंगे इजीली। पेरीमीटर बोल देगा two into L plus B निकाल देंगे। बात समझ में आया? कुछ भी हम लोग निकाल सकते हैं। तो यही है आज का आपका पूरा चैप्टर, ये coordinate geometry. Coordinate geometry में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, कुछ भी और कुछ नहीं है, बस points आना चाहिए। पूछ देगा कि ये पॉइंट किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, वो बता दीजिएगा, है ना। फिगर बना देगा, ये कौन सा फिगर है, इस पॉइंट से कौन सा फिगर बना। कभी एक वर्टेक्स निकालने के लिए बोल देगा, कभी एक तीन दे देगा, एक वर्टेक्स निकालने के लिए बोल देगा, एरिया निकालने के लिए बोल देगा। ठीक है, इसी तरीके से सारे क्वेश्चंस आएंगे। इतना बात समझ में आ गया आप लोग के, है ना। तो इस क्लास में इतना ही है और कुछ भी कोऑर्डिनेट में नहीं है। तो अगर कुछ भी अगर ऐसा मुझे लगा कि और कुछ भी है इस क्लास में बताने लायक तो मैं बता दूंगा, कोई क्वेश्चन ऐसा रहा तो, लेकिन और कोई क्वेश्चन मिलेगा नहीं। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। Thank you. घर पे अच्छे से पढ़ाई कीजिए।